Hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि email writing बिल्कुल अप्रोप्रिएट तरीके से, बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से आप किस तरीके से लिख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो स्टूडेंट्स, ये जो email writing है वो क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि email writing बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से आप कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाएं आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट, ये जो email writing है ये आप लोगों के एग्जामिनेशन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज मैं आप लोगों को email writing ही बताने वाली हूँ। सबसे पहले जब भी आप email writing लिख रहे होंगे तो आपको सबसे पहले इस तरीके से बॉक्स को ड्रॉ कर लेना होगा। कभी भी आप कोई सा भी राइटिंग सेक्शन अटेम्प्ट कर रहे होते हैं, आपको इस तरीके से बॉक्स बना लेना चाहिए। इससे क्या होता है कि सीबीएसई वाले जो हैं वो ज़्यादा बोनस मार्क्स आपको मिल जाता है। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही पैटर्न है। I don't know कि आपको पता है या नहीं पता है, लेकिन जो चीज़ एक्चुअल है वो मुझे बताना आपका काम है। ठीक है, तो आपको इस तरीके से बॉक्स को ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे लिखना है अपना नाम कि ये जो ईमेल जो है वो किसकी तरफ से है। ठीक है, अगर आप किसी को ईमेल भेज रहे हो तो फ्रॉम आप हो गए, तो आपको यहाँ पे अपना नाम लिखना है, अपना ईमेल आईडी लिखना है। तो मेरा जो ईमेल आईडी है वो है Anushka Sinha one four three at the rate email dot com. तो मैंने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लिख दिया है। उसके बाद जो जिसको मैं ईमेल भेज रही हूँ, मैं भेज रही हूँ ओम कुमार को, अपने छोटे ब्रदर को, तो मैंने उसको लिखा है Om Kumar two thousand one at the rate email dot com. तो आपको यहाँ पे आप जिसको ईमेल भेज रहे होगे वो टू में आएगा। ठीक है, फ्रॉम और टू को लेकर के बहुत ही कन्फ्यूजन होता है स्टूडेंट्स में। तो फ्रॉम जो होते हो वो आप होते हो और टू वो इंसान होता है, वो पर्सन होता है जिसको आप ईमेल भेज रहे हो। ठीक है, उसके बाद आप लिखोगे डेट। डेट को भी लेकर के कन्फ्यूजन बना रहता है स्टूडेंट्स में। डेट कुछ आप लोग इस तरीके से लिखते हो, इस तरीके से five ten twenty twenty one इस तरीके से डेट लिखते हो। तो डेट लिखने का करेक्ट पैटर्न ये नहीं है। डेट इस तरीके से बिल्कुल लिखते हैं, जैसे कि आज फिफ्थ ऑफ फेब्रुअरी है तो आप लिखोगे fifth of February two thousand twenty या फिर जो भी ईयर है, जो भी मंथ है, जो भी डेट है वो। ठीक है, तो वो आप लोगों को यहाँ पर लिख देना है इस तरीके से। डेट डेट हमेशा याद रखिएगा, डेट बिल्कुल इस तरीके से प्रॉपर मैनर में लिखना है। उसके बाद आता है हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हम लिखेंगे। अब सब्जेक्ट में हमको बिल्कुल छोटे वर्ड्स में मीनिंगफुल वर्ड्स लिखना है। मीनिंगफुल वर्ड्स मतलब कि ऐसा वर्ड लिखना है जो कि छोटा हो लेकिन काम का हो। ठीक है, तो सब्जेक्ट हम छोटा लिखेंगे। कहते हैं ना इंग्लिश में लिखना है आपको, और ऐसा कहते हैं ना कि छोटा पैकेट बड़ा धमाका, उस तरीके से आपको यहाँ पे सब्जेक्ट में लिखना होगा कि वो वर्ड जो है वो छोटा होना चाहिए लेकिन बहुत ही ज़्यादा मीनिंगफुल होना चाहिए। तो आप लिखेंगे चेंज इन दी टाइमिंग। ठीक है, हम ये जो ईमेल लिख रहे हैं वो किसके रिगार्डिंग लिख रहे हैं, हमारा सब्जेक्ट क्या है, तो हमारा सब्जेक्ट है चेंज इन दी टाइमिंग। ये टाइटल लिख देंगे हम, सब्जेक्ट लिख देंगे। के बाद हमको यहाँ पर एक लाइन लीव करना होगा, यहाँ पे एक लाइन लीव करना है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं मैंने एक लाइन यहाँ पे लीव किया है। उसके बाद आपको लिखना है डियर सर, ठीक है। आप ये जो ईमेल है अपने रिस्पेक्टिव सर को भेज रहे हो तो आप लिखोगे डियर सर, तो डियर सर लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे please accept the time as timing of meeting was scheduled for twelve thirty P M on sixteen December, the meeting will now to be held at four P M on the same day, ठीक है। उसके बाद फिर पैराग्राफ चेंज करेंगे, I am waiting for your reply. हमें जो ईमेल लिख रहे हैं वो कम वर्ड्स में लिख रहे हैं लेकिन मीनिंगफुल चीज़ लिख रहे हैं, तो आपका जो ईमेल होगा ना वो बिल्कुल टू द पॉइंट होना चाहिए, ज़्यादा लेंदी नहीं होना चाहिए और स्ट्रेट अप्रोप्रिएट वर्ड लिखोगे आप, पोलाइट मैनर में लिखोगे, दैट्स इट. और सीक्वेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सीक्वेंस आपको याद रखना है। पहले फ्रॉम होगा, फिर टू होगा, फिर date, then subject, then leave a line है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे डियर सर लिखना है, फिर आपका मेन बॉडी होगा यहाँ पे, फिर आपको एक लाइन लीव करना है। उसके बाद फिर आप लिखेंगे I am waiting for your reply, अगर आपको रिप्लाई का इंतज़ार है तो। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर रिगार्ड्स लिखना है, उसके बाद अपना नाम लिखना है, आपका जो भी नाम है। उसके बाद बॉक्स को यहाँ पे इस तरीके से बंद कर देना है। तो आज के इस वीडियो में मैंने आप लोग बिल्कुल अप्रोप्रिएट तरीके से, सही तरीके से सिखाया है कि आपको email writing कैसे लिखना है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और अगर आपको आज का ये वीडियो हमारा पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।